बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायके में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आलू से Manchurian बनाएंगे और इंशाल्लाह चिकन को, मीट को हम पीछे छोड़ जाएंगे। ऐसी टेक्निक से आपको बताऊंगा कि इंशाल्लाह आपको मज़ा आ जाएगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे हमारे पास आलू है तीन से चार मीडियम साइज़ के। हाफ टी स्पून इसमें नमक ऐड करेंगे, कॉर्न स्टार्च दो से तीन टेबल स्पून और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। याद रखिएगा ये बिल्कुल खुश्क होने चाहिए, इनके ऊपर पानी नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ऑयल आपने पहले से गर्म करके रखना है और ऑयल में आपने इनको फ्राई कर देना है। अच्छा, ये गीले क्यों नहीं होने चाहिए थे? अगर ये गीले होते तो कॉर्न स्टार्च ने गीला हो जाना था और इन्होंने आपस में जुड़ जाना था, ठीक है। इसलिए आपने ड्राई करके कपड़े से फिर इनके ऊपर ही कॉर्न स्टार्च लगाना है। अगर आपके पास कॉर्न स्टार्च नहीं है तो आप मैदा लगा सकते हैं। चलें जी, अब आपने इसको प्लेट पे फैला के रखना है ताकि एक दूसरे के ऊपर रह के ये गीले गीले से होके ना नरम ना हो जाए, क्रिस्पी हमें चाहिए ये। अब हम एक चौथाई कप लेंगे कुकिंग ऑयल का, वन टीस्पून इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। हल्का सा पकाने के बाद इसमें हमने कुछ वेजिटेबल्स ऐड करनी, गाजरें हैं, शिमला मिर्च है और साथ ही इसमें प्याज ऐड करेंगे। थोड़ा सा इनको पका लेंगे। कटिंग आप देख लें, जैसे मर्ज़ी आप कर सकते हैं, लेकिन I think सब कटिंग जो है सिमिलर हो तो अच्छी लगती है। तो ये इसमें अब बंद गोभी भी ऐड कर देंगे थोड़ी सी। तो ये ले जी, वेजिटेबल्स ऐड होगी, जो अवेलेबल हो ठीक है, जो ना हो कोई मसला नहीं। वन टीस्पून इनमें नमक ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। सिर्फ ये दो मसाले जाएंगे इसमें और आपने कोई मसाला इसमें ऐड नहीं करना, वरना टोटल जो टेस्ट है ना वो डिस्टर्ब हो जाएगा। जैसे ज़ीरा या खुश धनिया, वो कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। अब इसमें वन टेबल स्पून भर के चिली सॉस ऐड करेंगे, one tablespoon soya sauce add करेंगे, वन टेबल स्पून इसमें हम सिरका ऐड कर देंगे। ये सभी वेजिटेबल्स जो थी वो आधी आधी प्याली थी, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे और देखें माशाल्लाह से आपको खुशबू आना शुरू हो जाएगी यहीं पे। अब इसमें कुछ चीज़ें जाएंगी। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यह है हमारे पास केचप, एक प्याली इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसको हम पकाएंगे ताकि ये अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और यहीं पे इसमें हम एक और चीज़ ऐड करेंगे जो थोड़ी सी हैरान कुन होगी, लेकिन वो इसमें ज़रूरी है। यह है हमारे पास कॉर्नफ्लोर, एक चम्मच पानी में हल करके ऐड करेंगे। वैसे ये बहुत गाढ़ा है, लेकिन ये ऐड करना थोड़ा सा ज़रूरी है। इससे क्या होगा, इसमें रिचनेस आ जाएगी, शाइन भी आ जाएगी और गाढ़ापन भी बढ़ जाएगा, जिससे आपको ये Recipe बहुत ही कॉन्टिनेंटल सी लगेगी, ठीक है। और यहीं पे आपने एक और चीज़ ऐड करनी है। तो यहाँ पे because it's a Chinese recipe, तो इसके अंदर हमने थोड़ी सी चीनी ऐड करनी है। याद रखिएगा इस चीनी से ये मीठा नहीं होगा, लेकिन इसकी जो टेस्ट है, इसका जो एक अरोमा होता है, इसकी रिचनेस बढ़ जाती है, ठीक है। अगर आपको ना पसंद हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। चलें जी, अब हमने क्या करना है, जब इसकी अच्छे से पकाई होगी, अब आपने इसके अंदर कुछ और चीज़ें, जैसे कि हमारे पास ये आलू जिनको हमने सेपरेट सेपरेट रखा था, क्यों? ताकि ये क्रिस्पी रहे, नरम ना हो, ये ऐड कर देंगे। हरी मिर्चें इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी बड़ी कटी हुई, और इसकी करेंगे थोड़ी सी मिक्सिंग। ये हमारे पास तिल है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें इकराम होता है। अगर पहले से कर लिया तो थैंक यू सो मच। चलें एक मिनट के अंदर अब हमने एक और काम करना है, एग फ्राइड राइस बनाने हैं, ठीक है। इसके लिए हमें थोड़ा सा एक से दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल चाहिए और इसमें हमने अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा ऐड करेंगे और यहीं पे एक अंडा इसके अंदर हम ऐड करेंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा पक जाएगा, चलें जी, अब अंडा ऐड करने के बाद हम चम्मच को थोड़ा सा हिलाते जाएंगे, टिक्की नहीं इसकी हम बनने देंगे। और यहाँ पे जो वेजिटेबल्स हम ऐड करेंगे ना, वो थोड़ी सी बारीक कटी हुई ऐड करेंगे, क्योंकि ये जो एग फ्राइड राइस होते हैं इनमें बारीक वेजिटेबल्स जो हैं वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं, खूबसूरत भी लगती हैं। और चूँकि Manchurian में वेजिटेबल का साइज़ बड़ा था तो इसमें हम थोड़ा सा छोटा ऐड करेंगे। अगर आप इन वेजिटेबल्स को स्किप करना चाहें तो कर भी सकते हैं। नमक थोड़ा सा ऐड कर देंगे और थोड़ी सी काली मिर्च ऐड करेंगे, कोई भी और मसाला इसके अंदर हम नहीं ऐड करेंगे। थोड़ा सा इनको पकाएंगे ताकि अंडे का कच्चापन दूर हो। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ठीक है। अंडे का कच्चापन चावल ऐड करने से पहले आपने करना होता है। थोड़ा सा इसमें चिली सॉस ऐड कर देंगे एक चम्मच, और थोड़ा सा सिरका और साथ ही थोड़ा सा सोया सॉस ऐड कर देंगे। ये तीनों सॉसेज जो होते हैं ना, ये बहुत ज़रूरी होते हैं इन रेसिपीज़ के लिए। इनके बगैर आपको सही टेस्ट कभी नहीं मिल पाता, ठीक है। चलें जी, अब थोड़ी सी मिक्सिंग करेंगे, थोड़ा सा इसको ड्राई कर लेंगे, कच्चापन दूर हो जाएगा वेजिटेबल्स का। वैसे वो छोटी सी हैं, इतना ज़रूरी नहीं उनको ज़्यादा पकाना। इसमें अब हमने बॉयल्ड राइस ऐड करने हैं। इन चावलों के अंदर मैंने जस्ट लौंग और नमक ऐड किया था, ठीक है। तो ये इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से, और उसके बाद आपने इसको मिक्स कर देना। ये कह लें कि डेढ़ प्लेट चावल हैं, हल्के से हाथों से इसकी मिक्सिंग करते हैं, चावलों को टूटने नहीं देते। अब आपने इसको प्रेजेंट कैसे करना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आपने ध्यान से लिखना है, क्योंकि जो प्रेजेंटेशन है वो ऑलवेज मैटर करती है, क्योंकि उसमें खूबसूरती जो है आपने कैसे बनानी है ये हम ही ने आपको सिखाना होता है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारे हमारे खानों में। तो प्यार Manchurian Recipe तैयार है, potato Manchurian Recipe तैयार है, better than even chicken Manchurian recipe. इसी तरह चिकन शैशलिक Recipe के लिए, चिकन Jalfrezi Recipe के लिए, चाइनीज़ रेसिपीज़ के लिए, चाइनीज़ सूप Recipe के लिए हमारे चैनल के सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिए, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।